नमस्कार दोस्तों, Nursing Education के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी दोस्तों का एक बार पुनः हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस सीरीज़ में हम बात करेंगे CHO से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। राजस्थान कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स की वैकेंसी आई हुई है, उससे related daily important question series हमने स्टार्ट की है। ये सीरीज़ का फोर्थ video है। यदि आप प्रीवियस थ्री video आपने नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। ये क्वेश्चंस आपके राजस्थान कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। अकॉर्डिंग टू सिलेबस क्वेश्चंस बनाए जा रहे हैं डेली। आप लगातार हमारे साथ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा Like करें और अपने फ्रेंड्स के साथ Share ज़रूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में। फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा, small pox vaccine was invented by. Small pox vaccine है वो किसके द्वारा इन्वेंटेड की गई है? तो option A Louis Pasteur, option B Edward Jenner, option C Paul Eugene and option D John Snow. तो इस क्वेश्चन के राइट आंसर की हम बात करेंगे दोस्तों, तो राइट आंसर क्या रहेगा? Option B is the right answer, Edward Jenner. Edward Jenner है, उनके द्वारा स्मॉल पॉक्स वैक्सीन को इन्वेंटेड किया गया है। अब बात करेंगे कि स्मॉल पॉक्स वैक्सीन है उसको इरेडिकेशन कब हुआ, तो ये अच्छा क्वेश्चन है, आपका एग्जाम में आ सकता है। तो 1980 में स्मॉल पॉक्स वैक्सीन का इरेडिकेशन किया गया था। ठीक है, ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना होगा। जो है नेक्स्ट आपका जो है ये ऑप्शन डी है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। जॉन स्नो, जॉन स्नो को क्या कहा जाता है? Father of, father of epidemiology, father of epidemiology किसको कहा जाता है? जॉन स्नो को। तो ये भी आप काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसके बारे में आप ज़रूर ध्यान दे सकते हैं। एपिडेमियोलॉजी में एपिडेमियोलॉजी ट्रेड होता है, इसमें थ्री आपका महत्वपूर्ण घटक होते हैं, एजेंट, होस्ट एंड इन्वायरमेंट। तो ये भी आपको ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका father of Indian surgery is. Indian surgery के फादर किसको कहा जाता है? धन्वंतरी को, या फिर चाराका, या फिर सुश्रुता, या फिर ऑप्शन डी अरेट जो है एट्रिया। तो राइट आंसर की बात करेंगे यहाँ पर option C is the right answer. ठीक है, इंडियन जो है फादर ऑफ इंडियन सर्जरी को, इंडियन सर्जरी जो किसको कहते हैं? सुश्रुता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन रहेगा main intervention in primordial prevention is. अब बात कर लेते हैं प्रिवेंशन के बारे में। तो किसी भी डिजीज़ से होने से पहले उसका जो है आप या फिर उसके सिम साइन एंड सिम्टम या फिर उसकी जो है आ, आ, जो है सिम्टम या फिर उसके जो जो इंक्रीज मोर्टेलिटी एंड मोबिलिटी को कम करना, उस कंडीशंस को बोलते हैं प्रिवेंशन। और प्रिवेंशन को हम बात कर लेते हैं कितने प्रकार का होता है, चार प्रकार का होता है mostly. First thing primordial prevention and second primary and third third है जो सेकेंडरी एंड फोर्थ है वो टर्सरी प्रिवेंशन। तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। प्राइमोडियल प्रिवेंशन क्या होता है कि किसी भी डिजीज़, जैसे कि डिजीज़ होने से पहले जैसे उसके रिस्क फैक्टर है, मान लो लंग कैंसर है तो उसका स्मोकिंग है, ठीक है, तो स्मोकिंग नहीं, उसके उसको एजुकेट करना कि स्मोकिंग नहीं करना आपको, जिसकी वजह से लंग कैंसर हो सकता है, तो उस कंडीशन में उसको बोलते हैं प्राइमोडियल प्रिवेंशन। देन आपका प्राइमरी प्रिवेंशन क्या होता है, जैसे किसी भी डिजीज़ होने से पहले आप इम्यूनाइजेशन कर रहे हैं तो यहाँ पर primary prevention. Then secondary prevention के बारे में बात करेंगे, किसी भी डिजीज़ का आप डायग्नोज कर रहे हैं या फिर इसकी स्क्रीनिंग कर रहे हैं तो उस कंडीशंस को बोलेंगे सेकेंडरी प्रिवेंशन, ठीक है, अर्ली डायग्नोसिस को। और टर्सरी प्रिवेंशन, किसी भी डिजीज़ को ज़्यादा होने से रोकना या फिर उसका रिहेबिलिटेशन करना, उस कंडीशन को बोलते हैं टर्सरी प्रिवेंशन। तो I hope ये समझ में आ गया होगा। और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या रहने वाला है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो option A is the right answer, health education, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है who discovered tuberculin test, skin test. Tuberculin जो स्किन टेस्ट है वो किसके द्वारा डिस्कवर किया गया है? Von Pirquet, option A, option B Louis Pasteur, option C Ronald Ross and option D Edward Jenner. तो हम बात कर ली एडवर्ड जेनर के बारे में पहले, अब बात करेंगे इस क्वेश्चन के आंसर की। तो यहाँ पे जो है von Pirquet is the right answer. Von Pirquet के द्वारा ट्यूबरकुलिन टेस्ट की वो डिस्कवर्ड किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन रहेगा, ये क्वेश्चन है H I V transmission from mother to foetus, mother to foetus commonly during pregnancy के दौरान मदर से फीटस में जो है एच I we का ट्रांसमिशन होता है वो किस कंडीशन में कॉमनली होता है? फर्स्ट ट्राइमेस्टर वो होता है, सेकंड में या फिर थर्ड या फिर डिलीवरी। तो राइट आंसर की हम बात करेंगे तो राइट आंसर है डिलीवरी, और डिलीवरी में ड्यूरिंग लेबर, ड्यूरिंग लेबर। तो आपको ये ध्यान रखना है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। आपका क्वेश्चन है instrument of choice for clamping the umbilical cord is. Umbilical cord को आप क्लैंप करते हैं तो इसमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट है वो उसको चॉइस पे लेंगे आप। Option A Allis tissue forceps, option B Kocher जो forceps, option D C long straight haemostatic forceps, option D multiple tooth and vulsellum. तो राइट आंसर की हम बात करेंगे, क्या रहेगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? तो यहाँ पर option A sorry option B is the right answer. जो कोचर हेमोस्टेटिक फोर्सेप्स है उसको उसके द्वारा जो हम अम्बिलिकल कॉर्ड वो क्लैंपिंग करेंगे। तो यहाँ पर option B is the right answer. Kocher forceps के द्वारा आप जो है आर्टिफिशियल रप्चर ऑफ मेम्ब्रेन कर सकते हैं, ए आर ओ एम, ठीक है। तो इसका जो एक डायग्राम है वो आपको बता देता हूँ। ये है डायग्राम कोचर फॉर्सेप्स का, आपको ध्यान से एग्जाम में कभी कभार पूछ लेते हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार से इसका हैंडल होता है, यहाँ पे टूथ, ये ध्यान रखना होता है, उसका टूथ होता है इनके, देख, देखो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर इस प्रकार से कोचर फॉर्सेप्स का डायग्राम रहने वाला है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है internal rotation occur in normal labour when fetus is a occipito lateral position. तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसके बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं। फीटस की पोजीशन के बारे में पहले डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे फ्रेंड्स इसके बारे में, पोजीशन के बारे में। तो यहाँ पे जो पोजीशन है वो ऑक्सीपिटो एंटीरियर, ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर, और यहाँ पर जो पोजीशन होती है उसको बोलते हैं राइट साइड में, तो राइट ऑक्सीपिटो एंटीरियर, यहाँ पर है राइट ऑक्सीपिटो लेटरल, यहाँ पर है राइट ऑक्सीपिटो जो है यहाँ पोस्टीरियर है तो पोस्टीरियर, पोस्टीरियर, ठीक है। यहाँ पर जो इस कंडीशंस में देखेंगे तो left occipito anterior, left occipito lateral और लेफ्ट ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर, इस प्रकार से ये पोजीशन होती है। अब यहाँ पर क्वेश्चन आपको क्या पूछा गया, इंटरनल रोटेशन अकर, क्वेश्चन आपको पूछा गया internal rotation occur on normal labour when fetus is occipito lateral position. तो यहाँ पे ऑक्सीपिटो लेटरल पोजीशन पूछा गया है, न कि इसमें राइट या लेफ्ट दे रखा है। तो ऑक्सीपिटो लेटरल पोजीशन कहाँ पर है, एक तो इधर है और एक इधर है लेटरल पोजीशन। तो यहाँ पे जैसे कि ऑक्सीपिटो एंटीरियर से लेफ्ट ऑक्सीपिटो एंटीरियर या फिर राइट ऑक्सीपिटो एंटीरियर यहाँ तक आने में कितना सर्किल होता है, वन बाई एट सर्किल। तो यहाँ पे यहाँ से अब यहाँ पे जो है आने में कितना समय लग सकता है, कितना चक्र लग सकता है, तो यहाँ से यहाँ आना अब उसको, या फिर यहाँ से यहाँ, ठीक है। ऑक्सीपिटो लेटरल पोजीशन पूछा गया, तो ऑक्सीपिटो मीन्स यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज जा सकते हैं या क्लॉकवाइज जा सकते हैं। तो इस प्रकार से इसमें टू अपॉन एट सर्किल लगेगा। ये आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कभी कभार इसमें एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो नॉर्मली आपको जो है एक सर्किल जैसे ऑक्सीपिटो एंटीरियर से लेफ्ट ऑक्सीपिटो एंटीरियर जाने में 45 डिग्री का एंगल बनता है और वन बाई एट सर्किल का जो सर्किल होता है रोटेशन में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन राइट आंसर की हम बात कर लेते हैं, तो option B is the right answer, two eight circle.
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है common cause of mid term abortion include. Mid term abortion होता है उसमें क्या कॉमन कॉज रहता है? Cervical incompetency, hyper stimulation of uterus, hyper secretion of oxytocin, rubella infection. तो राइट आंसर की दोस्तों हम बात करेंगे तो option A is the right answer. Cervical जो है कॉम्पिटेंसी इसका ट्रीटमेंट होता है। सर्वाइकल जो है आप उसका स्टिच करते हैं उसको बोलते हैं मैकडोनाल्ड या फिर सर्किलेज शिरोडकर मेथड के द्वारा आप जो है उसका सूचरिंग करते हैं और 36 वीक पे आप उस सूचरिंग को रिमूव करते हैं। नॉन ऑब्जर्वेबल सूचर के द्वारा सूचरिंग की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। The purpose of vitamin K injection in newborn. Newborn में विटामिन के इंजेक्शन लगाने का क्या पर्पज है? For thermogenesis, to establish establish intestine flora and option C stimulate uh, vitamin K production in body and option D provide protection against bleeding until intestinal flora is established. तो इस क्वेश्चंस का आंसर मैं अपने कमेंट बॉक्स में चाहता हूँ, आप कमेंट ज़रूर करें, ठीक है, आपकी ओर से इसका आंसर बताना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका confirmatory diagnosis test for Hirschsprung disease. Hirschsprung disease को सेकेंडरी नाम बोलते हैं मेगा कोलोन। क्या होती है डिजीज? इसमें कंजेनिटल जो है अगैंग्लियोनिक कंजेनिटल होती है, जिसमें नर्व सप्लाई है वो एब्सेंट होने की वजह से वहाँ पे फीकल मैटर है वो आगे पास नहीं हो पाता है, एक जगह वो कलेक्शन हो जाता है। इस वजह से इसमें एक और सिम्टम आता है, उस सिम्टम को बोलते हैं ribbon like stool. Ribbon like stool होता है वो किसमें देखा जाता है? हर्षस्प्रंग डिजीज में देखा जाता है। और इसकी कंफर्म डायग्नोसिस की बात करेंगे तो option B is the right answer. Suction करेंगे, सक्शन बायोप्सी करेंगे उसका, बायोप्सी इज द बेस्ट है कंफर्म डायग्नोसिस टेस्ट, ठीक है। So next question, the common pathogen causing diarrhoea in infancy. Infancy का पूछा गया है तो यहाँ पर option A rota virus, option B E coli and option C Klebsiella and option D Shigella. तो यहाँ पर क्वेश्चंस को आप ध्यान से पढ़िए, इन्फेंसी पूछा है तो यहाँ पर option A is the right answer rota virus, because infancy या फिर चाइल्ड में रोटा वायरस होता है। बाकी अडल्ट का पूछे तो यहाँ पर ई कोलाई और अडल्ट और चाइल्ड दोनों नहीं दे रखा है तो राइट आंसर जाएगा ई कोलाई, ठीक है, ये ध्यान रखना है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। Next question, skin turgor in children is assessed at. Children में जो स्किन टर्गर करते हैं वो कहाँ पर करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि डिहाइड्रेशन का पता लगाने के लिए। ऑप्शन ए डोर्सम और हैंड, ऑफ हैंड, चेस्ट या फिर फोरहेड या फिर एब्डोमेन। तो इसकी राइट आंसर की हम बात करेंगे दोस्तों तो राइट आंसर होगा option D is the right answer, abdomen. तो आज के लिए इतने ही क्वेश्चंस। नेक्स्ट जो वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चंस अपन लाएंगे, आपको अच्छा लगे हैं क्वेश्चंस तो इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।